गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज कर रहे हैं हम लोग Class-10mathsnios का chapter 16 Angles in a Circle and a Cyclic Quadrilateral, और आज हम कर रहे हैं इसकी टर्मिनल एक्सरसाइज। तो पढ़ते हैं first question. A square P Q R S is inscribed in a circle with centre O. एक सर्कल के अंदर एक स्क्वायर को इस तरह से सेट किया गया है। ये एक स्क्वायर है और सर्कल के अंदर है, ठीक है। चारों कोनों जो हैं इसमें, इसमें, अ, सरकमफेरेंस पर टच कर रहे हैं विद सेंटर ओ। इस सर्कल का जो सेंटर है वो ओ है। What angle does each side subtend at the centre O? इस स्क्वायर की जितनी भी साइड है, ये, ये, ये सारी साइड सर्कल पर कुछ एंगल बना रही होगी सेंटर में, ये तो आपसे पूछ रहा है वो एंगल आपको बताना है। ये हर साइड जो एंगल बना रही है सेंटर पे, ये, ये वाला, और ये साइड जो ये वाला एंगल बना रही है, ये, ये कितना होगा। तो पहले इसको हम जो क्वेश्चन में नाम दिया गया है पी क्यू आर एस वो दे दिया, और सेंटर के हमारे पास ओ। तो ये जो साइड है, ये जो एंगल बन रहा है, आप देखें ये एंगल इस डायगोनल के कारण ही बन रहा है, दिख रहा है आपको ये वाला, ये डायगोनल के कारण। तो ये डायगोनल यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक, ये दोनों मिलकर ये वाला एंगल बना रहे हैं, उसी तरह से ये दोनों मिलकर ये वाला एंगल बना रहे हैं, लेकिन है तो ये डायगोनल का ही पार्ट। तो हम इसकी जो डायगोनल वाली प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी क्या है कि स्क्वायर के जो डायगोनल्स हैं ये, ये एक दूसरे को 90 पर काटते हैं और बिल्कुल बराबरी पे काटते हैं। मतलब जैसे मान लीजिए ये एक लाइन है और दूसरी लाइन इस पर आई और उसने इस लाइन को काट दिया और इसको दो बराबर हिस्सों में काट दिया, तो हम बोलेंगे इस लाइन ने इसको बाइसेक्ट कर दिया। तो ये वाला जो केस है ये दोनों साइड से इसमें अप्लाई होता है, यानी ये वाली जो लाइन है, ये वाला जो डायगोनल है, ये इसको बाइसेक्ट करता है और ये वाला जो लाइन है ये इसको बाइसेक्ट करता है। तो मतलब ये हिस्सा ये हिस्सा बराबर हो गए, ये हिस्सा ये हिस्सा बराबर हो गए। दूसरी बात ये कि स्क्वायर के जो दोनों डायगोनल्स होते हैं वो भी लेंथ में बराबर होते हैं, तो मतलब ये चारों हिस्से ही आपस में बराबर हो गए। मतलब एक फाइव सेंटीमीटर, अ, सिक्स सेंटीमीटर की लाइन है और दूसरी भी सिक्स सेंटीमीटर की लाइन है और दोनों एक दूसरे को बराबरी पे काटती हैं, तो मतलब इसने इसको तीन तीन में बांट दिया होगा और इसने इसको भी तीन तीन में बांट दिया होगा। तो आप देखिए ये चारों हिस्से बराबर ही तो हैं, क्योंकि जब दो बराबर लाइंस को दो बराबर हिस्सों में बांट दिया गया तो चार हिस्से जो होंगे वो सभी आपस में बराबर होंगे। वही रूल हमें यहाँ पे लगाना है कि ये सारी साइड इक्वल है। आप ये भी समझ सकते हैं ये सारी साइड इक्वल है, ये वाले आधे आधे डायगोनल इक्वल है। तो आप उस प्रॉपर्टी से या उस कंडीशन से भी यहाँ पर एंगल निकाल सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर अप्लाई कर रहा हूँ कौन सी वाली कंडीशन की डायगोनल जो है वो एक दूसरे को 90 पर बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है। तो बाइसेक्ट करते हैं तो यानी ये सारे एंगल 90 ही होंगे। तो हमें यहीं से मिल गया कि हर साइड कितने का एंगल बनाती है, 90 का एंगल बनाती है। तो अब इसको डेरिवेट कर देते हैं हम लोग। तो सबसे पहले हम कहेंगे कि diagonals of a square bisect each other at 90. तो angle SOR is equals to angle ROQ is equals to angle QOP, ये वाला is equals to angle POS और is equals to 90 degree. तो यही हमसे पूछा था कि साइड कितना एंगल बना रही है। तो देखिए ये जो साइड है ये इन्हीं डायगोनल की मदद से ही तो एंगल बना रही है। ये वाला जो एंगल बन रहा है वो इस लाइन से और इस लाइन से बन रहा है और ये लाइन डायगोनल का ही पार्ट है। तो हम ये भी कह सकते हैं इसी बात को कि साइड जो एंगल बना रही है मतलब कि डायगोनल के बाइसेक्टेड हिस्से जो है, आधे आधे हिस्से, वो जो एंगल बना रहे हैं, बात एक ही है, ये बाइसेक्टेड हिस्से बना रहे हैं और यह लाइन बना रही है, एक ही बात। तो सारे के सारे एंगल जो होंगे वो कितने होंगे, 90 डिग्री के होंगे। ओके, तो यही हमें बताना था। तो हो गया क्वेश्चन फर्स्ट Complete. अब करते हैं question second. In figure 16.30 C1 and C2 are two circles. ये वाला जो फिगर दिया है इसमें C1 और C2 ये दो सर्कल्स हैं with centre O1 and O2, जिनके सेंटर हैं O1 and O2, and intersect each other at point A and B, जो कि एक दूसरे को A और B पर काटते हैं। If O1 O2 intersect AB, अगर O1 O2 AB line को इंटरसेक्ट करते हैं एट M, M point पर, then show that, तो आपको शो करना है triangle O1 A O2, O1 A O2 is congruent to triangle O1 B O2, O1 B O2। ये दोनों ट्रायंगल आपको कॉन्ग्रुएंट करने हैं। इसको मैं आपको यहाँ पर शो करके दिखाता हूँ अलग से। ये दो ट्रायंगल एक दूसरे को जिस जगह पर काट रहे हैं, दो सर्कल्स, ये एक ए पॉइंट हो गया, एक बी पॉइंट हो गया। तो वो बोल रहा है कि ये जो ये वाला ट्रायंगल है, ये आपको दिख रहा है, ये वाला ट्रायंगल, ये वाला जो ट्रायंगल है आपको इस वाले ट्रायंगल के कॉन्ग्रुएंट दिखाना है, ये वाला इसके कॉन्ग्रुएंट दिखाना है। तो फर्स्ट पार्ट तो ये है। सेकंड बोल रहा है M is the mid point of A B. बोल रहा है ये जो लाइन है ये वाली, इस पर एक पॉइंट है एम, वो पॉइंट मिड पॉइंट है ए बी का। ए बी ये एक लाइन है जिसका एक पॉइंट है एम, आपको इसको मिड पॉइंट शो करना है। सेकंड पार्ट ये हो गया, थर्ड पार्ट हो गया A B is perpendicular O one O two. जो ए बी वाली लाइन है ये इस ओ वन ओ टू पे परपेंडिकुलर है। इसका मतलब है कि परपेंडिकुलर यानी बिल्कुल सीधी, यानी कि 90 डिग्री पर ये इस पर ये 90 डिग्री का एंगल बना रही है इस लाइन पर, ये ये लाइन, ठीक है। तो शुरू करते हैं हम लोग। सबसे पहले देख लेते हैं कि अगर हमें कॉन्ग्रुएंट करना है इन दोनों को तो कॉन्ग्रुएंसी के हमें कुछ रूल पता होने चाहिए कि किन तरीकों से हम कॉन्ग्रुएंट कर सकते हैं। तो अगर आपको दो ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट करना है तो उसके लिए हमारे पास कुछ रूल हैं बेसिक बेसिक। तो एक तो ये हो गया कि आप उनकी तीनों साइड मैच करवा दीजिए। अगर वो तीनों मैच हो गई तो हम बोलेंगे साइड तीनों साइड मैच हो गई तो एस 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 क्राइटेरिया से वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। ये साइन कॉन्ग्रुएंसी का हो गया। अगर आपने एक साइड एक एंगल और एक और साइड यानी कि दो साइड और एक एंगल दिखा दिया तो आप एस ए एस से इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट कर सकते हैं। मतलब इस ट्रायंगल की अगर कोई एक साइड इसकी किसी दूसरी, इस ट्रायंगल की किसी एक साइड के, इसकी दूसरी साइड इसकी दूसरी साइड के और एक कोई एंगल अगर इनमें एक जैसा आ गया तो उसमें एस ए एस लगा के कॉन्ग्रुएंट हम उसको कर देंगे, ठीक है। तीसरा रूल है हमारे पास आर एच एस। अगर दो ट्रायंगल जिनको आप कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर रहे हैं, आप देखिए क्या वो राइट एंगल है, अगर वो राइट एंगल है फिर उनमें क्या हाइपोटेन्यूज भी एक जैसी आ रही है, जैसे ये फाइव सेंटीमीटर की होगी और ये भी फाइव सेंटीमीटर की होगी, ये नाइन्टी हो गया। और कोई एक साइड उठा लीजिए, चाहे ये इसके साथ मैच करवा दीजिए या इसके साथ मैच करवा दीजिए, तो तीसरा क्राइटेरिया हो गया हमारे पास आर एच एस। और एक और है हमारे पास, वो है ए एस ए। तो ये चार बेसिक क्राइटेरिया है हमारे पास कि अगर आप उसकी दो एंगल और एक साइड, मतलब कि जैसे एक एंगल, ठीक है, इसका ये एंगल, ये साइड, इसकी ये साइड और ये एंगल और ये एंगल, तो मतलब अगर एंगल दो एंगल और एक साइड अगर कॉन्ग्रुएंट कर दी और इक्वल कर दी तो इससे ए एस ए से वो दोनों ट्रायंगल भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। बाकी जब हम क्वेश्चन करेंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो शुरू करते हैं हम लोग इसको डेरिवेट करना। तो सबसे पहले देखिए फर्स्ट पार्ट में हमें इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट करना है। तो मैं यहाँ पर इसको सबसे पहले फर्स्ट पार्ट को देखिए, ट्रायंगल है हमारे पास O one A O two और आपको इसको कॉन्ग्रुएंट दिखाना है O one B O two के। तो आप देखिए सबसे पहले इस ट्रायंगल में ये जो दो ट्रायंगल, मैं इसको यहाँ पे अलग से बना देता हूँ, ये एक ट्रायंगल ये हो गया और इसी से जुड़ता हुआ ये दूसरा ट्रायंगल हो गया O one A O two और ये आ गया बी।
आप देखिए क्वेश्चन में उन्होंने कहा था कि ये सेंटर है, ओ वन जो है वो सेंटर है। अब अगर ये सेंटर है तो सेंटर से सरकमफ्रेंस को ये लाइन मिला रही है, ए पॉइंट सरकमफ्रेंस पर ही है, और ऐसी लाइन को हम रेडियस कहते हैं। तो ये रेडियस हो गया, यहाँ पे से लिया मैंने, तो ये रेडियस हो गया। और इसी सेंटर से एक लाइन यहाँ पर जा रही है बी पर, वो भी सरकमफ्रेंस पर है, ये भी रेडियस हो गया। और एक सर्कल के कितने भी आप रेडियस निकालें सारे के सारे बराबर होते हैं। तो यानी कि ओ वन ए जो है वो ओ वन बी के बराबर हो गई, यानी ये दोनों लाइंस आपस में बराबर हो गई, जो कि इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल का पार्ट थे। दूसरा आप देखिए यहाँ पर ओ टू को सेंटर कहा गया है, तो ओ टू से ए ये भी सरकमफेरेंस पर मिलने वाली लाइन है, ये भी रेडियस हो गया। भले ही ये छोटा सर्कल है, इसका रेडियस छोटा होगा, पर ये होगा तो ये रेडियस ही, और ये रेडियस इस रेडियस के बराबर होगा। तो यानी ये वाली साइड भी इस वाली साइड के बराबर आ गई। तो आप देख रहे हैं ये जो दो ट्राइंगल हमें कॉन्ग्रुएंट करने थे उनमें दो पेयर तो बराबर आ गए, एक साइड इसके बराबर, एक साइड इसके बराबर। अब ये वाली साइड देखिए जरा, मतलब ये बाउंड्री हो गई इसके लिए भी और इसके लिए भी, तो दोनों के लिए बाउंड्री इक्वल लेंथ की होगी। तो इस ट्राइंगल की ये साइड इस ट्राइंगल की इस साइड के बराबर हो गई, ये वाली साइड इसके बराबर हो गई और ये वाली साइड इसी के बराबर हो गई। तो दोनों ट्राइंगल में तीनों साइड आपस में मैच कर गई। तो जैसे ही वो हो गया हम बोलेंगे कि एस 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 से ये ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया। ओके, तो डेरिवेट कैसे करेंगे? सबसे पहले इन ट्राइंगल जिनको हमने कॉन्ग्रुएंट करना है, O one A O two and O one B O two, इन दोनों में हम कहेंगे O A O one A, O one A जो है वो ओ वन बी के बराबर है। वजह लिख दीजिए, वो दोनों रेडियस है। फिर A O two, A O two जो है वो बराबर है बी ओ टू के, वो भी रेडियस है। और ओ वन ओ टू जो है, O one O two is equals to O one O two, ये हो गया कॉमन। तो तीनों है तो असल में साइड ही, तो हम कहेंगे so that triangle O one A O two is congruent to triangle O one B O O two by S S and S. Okay, अब इसका सेकंड पार्ट देखिए, सेकंड पार्ट कह रहा था कि M is the mid point of A B. M जो है ये मिड पॉइंट है, बिल्कुल बीचों बीच का पॉइंट, यानी इस लाइन पर ये पॉइंट बिल्कुल बीचों बीच है। ये हम ऐसे भी कह सकते हैं, अगर मुझे इसकी ये लेंथ और इसकी ये लेंथ पता चल गई, मान लीजिए ये टू सेंटीमीटर है यहाँ से यहाँ, और ये भी यहाँ से यहाँ टू सेंटीमीटर है, तो हम कह सकते हैं ये जगह बिल्कुल बीचों बीच है। तो बीच की एकदम सेंटर की पोजीशन को ही तो मिड पॉइंट कहते हैं। तो हम कह सकते हैं अगर हमें लेंथ पता चल जाए इक्वल है, तो हम कह सकते हैं कि ये पॉइंट मिड पॉइंट होगा। तो हम क्या करते हैं, इस लाइन को जरा आप देखिए, ये वाली जो लाइन है इसको देखिए आप, ये वाली लाइन, इस लाइन और ये दोनों लाइन से मिलकर एक ट्रायंगल बन रहा है। ये देखिए कुछ इस तरह का, यहाँ पर बनाता हूँ मैं इसको, ये दिख रहा है आपको, ये वाला, ये लाइन, ये लाइन और ये लाइन मिलकर एक ट्रायंगल बना रही है। हमें इस पॉइंट को मिड पॉइंट करना है, तो हम क्या करते हैं, इस बार इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर देते हैं। इस वाले छोटे से ट्रायंगल को और इस वाले छोटे से ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट कर देते हैं। उससे क्या होगा, जैसे ही कॉन्ग्रुएंट होगा ये साइड इसके बराबर आ जाएगी, मतलब अगर हम कॉन्ग्रुएंट कर दें तो ये इसके बराबर आ जाएगी। और अभी हमने डिस्कशन किया था यहाँ पर कि अगर ये दोनों बराबर हो गई तो हम कहेंगे इनको बराबर बांटा किसने, इस पॉइंट ने, तो ये पॉइंट एकदम बीचों बीच का होगा, तो एम मिड पॉइंट हो जाएगा। ओके, तो हम इसको शुरू करते हैं। ए ओ वन और ये बी आ गया और ए एम आ गया। तो इसके लिए फर्स्ट पार्ट की एक हेल्प लेनी पड़ेगी। जब हमने इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट किया था तो कॉन्ग्रुएंसी का मतलब ये होता है कि अब उसके सारे एंगल और उसके सारे साइड आपस में बराबर है, तो ये एंगल इसके बराबर हो जाएगा, ये वाला अपने पेयर के बराबर हो जाएगा और ये वाला अपने पेयर के बराबर हो जाएगा। तो हमें पता है from first option first angle one is equals to angle two, ठीक है, ये वाला एंगल इसके बराबर है, ठीक है, ये हमारे लिए मतलब, अ, रिसोर्स है, हम इसका इस्तेमाल करेंगे इसको कॉन्ग्रुएंट करने के लिए। अब सेकंड पार्ट करते हैं। इन ट्राइंगल हमें इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट करना है, तो A O one M, A O one और M and triangle B O one M, B O one M, इन दोनों में हम कहेंगे angle one is equals to angle two, या आप इसे सी पी सी टी भी कह लीजिए, C P C T corresponding part of congruent triangle, या कह लीजिए फ्रॉम ऑप्शन फर्स्ट, ठीक है, ये एंगल इक्वल हो गए। दूसरा हमने बात करी थी कि ये जो साइड है ओ वन ए, ये तो ओ वन बी के बराबर है। आप देखिए O one A O one B के बराबर है, क्यों, रेडियस था। O one A is equals to O one B, ये क्या है, दोनों रेडियस है।
और जो ये वाली सेंटर वाली ये लाइन जो ओ वन, ये दोनों के लिए कॉमन है, इस ट्रायंगल के लिए भी और इस ट्रायंगल के लिए भी ये बाउंड्री है। तो हम कहेंगे O one M is equals to O one M, क्या है ये, कॉमन। तो तीन का पेयर हमें इक्वल मिल गया, तो हम कह सकते हैं कि ये साइड एंगल साइड से कॉन्ग्रेंट हो गया। तो हम कहेंगे triangle A O one M is congruent to triangle B O one M. और अगर ऐसा है तो हम ये कह सकते हैं कि ए एम जो साइड है वो एम बी के बराबर है, so that A M is equals to M B by C P C T. अब अगर ये दोनों बराबर हो गए तो हम कहेंगे एम इज मिड पॉइंट। करते हैं इसका थर्ड पार्ट। अब देखिए कह रहा है A B is perpendicular on O one O two. यहाँ पर ही आ जाते हैं हम लोग। देखिए कह रहा है कि ये जो ए बी है ये ओ वन ओ टू पर परपेंडिकुलर है। परपेंडिकुलर का मतलब हमें इसे 90 प्रूव कर देना है, ठीक। तो आप सेकंड पार्ट में देखिए, हमने ये दोनों को ट्रायंगल को कॉन्ग्रेंट किया था, तो अगर ये कॉन्ग्रेंट है तो ये वाला जो एंगल है वो इसके बराबर होगा। मतलब ये वाला जो ट्रायंगल हमने इस वाले ट्रायंगल के कॉन्ग्रेंट किया तो ये वाला एंगल इसके बराबर ही हो जाएगा। सीपीसीटी से सारे जो पेयर होते हैं पेयर आपस में बराबर हो जाते हैं, चाहे वो एंगल के हों या साइड के हों। तो ये वाला एंगल जो इसका पेयर ये है, इसका पेयर ये है, तो ये दोनों दोनों इक्वल हो जाएँगे, ठीक है। जैसे ये इक्वल हो जाएँगे, आप देख रहे होंगे ये एक सीधी लाइन पर बने हुए एंगल है। तो सीधी लाइन पर बने हुए कितने भी एंगल हों उन सबका सम कितना होता है, 180 लीनियर पेयर से। तो हम इस 180 और इस कॉन्ग्रेंसी दोनों की हेल्प लेंगे और थर्ड वाला पार्ट करेंगे, ठीक है। तो क्या करना है इसको यहीं पर देख लीजिए। हम कहेंगे इसको कि एंगल जो ये वाला है इसको या तो आप नंबर दे दीजिए, आपको इजीली मतलब कैलकुलेशन में थोड़ा सा इजी हो जाएगा, नंबर दे दीजिए इसको, या अगर कोई कंफ्यूजन नहीं है तो आप आराम से इस एंगल को एज अ जो इसके नेम गिवन है उसके तरह से ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना है कि एंगल गलत नहीं होने चाहिए। जैसे कि हमें इस वाले एंगल की बात करनी है, यहाँ से जा रहा है तो ए एम ओ, तो angle A M O one is equals to angle O one M B, O one M B by C P C T या from part second. Second part से दोनों क्या है, इक्वल है। देख रहे हैं आपको ए एम और ओ वन, ये वाला जो एंगल है वो इस वाले एंगल के बराबर है। और अगर आपको इसको, इसमें थोड़ा सा डाउट लगे, ये जो अल्फ़ाबेट्स की फॉर्म में जो एंगल को बताते हैं, तो आप इसको नाम दे दीजिए एंगल थ्री और एंगल फोर, ठीक है। तो एंगल थ्री भी लिख सकते हैं आप यहाँ पे, angle three is equals to angle four, ठीक है। अब ये दोनों इक्वल हो गए और हमें पता है कि ये दोनों एक सीधी लाइन पर बन रहे हैं, तो हम कहेंगे ए बी जो है इज़ अ स्ट्रेट लाइन, तो एंगल थ्री प्लस एंगल फोर ये दोनों क्या होनी है, वन एटी होनी है। दोनों का सम मतलब ये एंगल अभी कहा था ना हमने कि सीधी लाइन पर जितने भी एंगल बने इन सबको अगर हम जोड़ देंगे तो उन सबका सम जो होगा वो वन एटी ही आएगा। सीधी लाइन के एंगल वन एटी होते हैं, तो यहाँ पर इन दोनों को जोड़ूँगा तो वन एटी ही आएगा। अब आपको पता है एंगल थ्री और फोर तो आपस में बराबर थे, तो फोर की जगह पर भी आप थ्री ही रख दीजिए। तो twice of angle three, three plus three six मत कर दीजिएगा, ये एंगल का नाम है। तो कितने हो गए, angle three plus angle three, twice of angle three हो गए, यानी एंगल थ्री कितनी बार है, दो बार है, दो बार हो गया angle three is equals to one eighty. तो angle three is equals to हो जाएगा one eighty divided by two is equals to ninety. तो एंगल थ्री कितना आ गया, नाइन्टी आ गया। या आप ऐसे समझिए कि अगर ये दोनों बराबर हैं और दोनों को मिलाकर एक सौ अस्सी आना है, या ये कहें कि एक सौ अस्सी को दो बराबर हिस्सों में बांटना है, तो एक हिस्सा नाइन्टी का ही होगा। तो वही हमने यहाँ पे इसको रिटर्न फॉर्म में लिखा है, ठीक है। दोनों एंगल बराबर थे, दोनों, दोनों में एक सौ अस्सी बटना था, तो बराबर बराबर बटेगा कितना, नाइन्टी नाइन्टी। तो यही बात हमें प्रूव करनी थी कि एंगल जो ए बी है वो परपेंडिकुलर है on O one O two. तो ये जो एंगल है किसकी वजह से बन रहा है, ए बी और ओ वन ओ टू की वजह से बन रहा है। तो हम लिख देंगे A B is perpendicular on O one O two. ये थर्ड पार्ट भी इसका Complete. ओके, अब करते हैं question number three. Two circles intersect in A and B. दो सर्कल हैं जो एक दूसरे को ए और बी पर काटते हैं। A C and A D are the diameters of the circle. A C and A D जो है वो इन दोनों सर्कल के डायमीटर हैं, यानी सीधी लाइन जो सेंटर से होके जा रही है, सीधी लाइन जो सेंटर से होके जा रही है। Prove that C B and D are collinear. C B D are collinear. Collinear का मतलब होता है एक ऐसी लाइन जो बिल्कुल सीधी हो, तो सीधी लाइन पर जितने भी पॉइंट होते हैं ये ऐसे पॉइंट जो एकदम सीधी लाइन बनाए उनको कोलिनियर कहते हैं। या ये कह दीजिए कि एक सीधी लाइन पर अगर आपको कुछ पॉइंट दिख रहे हैं तो आप कह सकते हैं कि अगर ये लाइन सीधी है तो ये पॉइंट भी कोलिनियर होंगे। ओके, तो यहाँ पर बोल रहा है कि ये जो सी, बी और डी है ये कोलिनियर पॉइंट है, ये आपको प्रूव करना है। ठीक है, इसके लिए एक रूल है या एक प्रॉपर्टी है जो यहाँ पर हमें अप्लाई करनी है इस जगह पर, और उस प्रॉपर्टी की मदद से ये सी, बी और डी ये कोलिनियर हो जाएंगे, यानी कि ये सी, बी और डी एक सीधी लाइन पर मौजूद पॉइंट्स हैं। ठीक है, अब वो प्रॉपर्टी ये है कि देखिए कोई सर्कल में हम अगर डायमीटर से कोई भी एंगल बनाते हैं सेमी सर्कल पर, सेमी सर्कल मतलब आधे सर्कल पर, अगर ये डायमीटर है तो ये सर्कल का ठीक आधा हिस्सा हो गया, तो इस आधे हिस्से पर अगर आप कोई भी एंगल बनाते हैं इस डायमीटर से, ये ऐसे जो भी एंगल आप बना रहे हैं ये सारे के सारे 90 होंगे। बस शर्त ये होनी चाहिए कि वो सेमी सर्कल पर ही होना चाहिए, मतलब अगर वो डायमीटर से नहीं बन रहा है, यानी सेमी सर्कल नहीं है, अगर आपने ये देखा होगा कि ये डायमीटर तो नहीं है, तो इसके लिए ये प्रॉपर्टी नहीं है, हम प्रॉपर्टी इस्तेमाल कर रहे हैं कि अगर वो सेमी सर्कल है, एक सर्कल है, ये डायमीटर है मतलब सेंटर से जा रही है सीधी लाइन सरकमफ्रेंस टू सरकमफ्रेंस, और इस डायमीटर के कोनों से कोई अगर आप एंगल बना रहे हैं, बिल्कुल कोने से, ठीक है, यहाँ से नहीं, यहाँ से नहीं, बिल्कुल कोने से, तो चाहे आप कितने भी ये एंगल बना लीजिए, ये सारे के सारे 90 डिग्री होंगे। ये ये सब के सब क्या होंगे, 90 डिग्री। तो हम ये कहते हैं कि सेमी सर्कल पर डायमीटर से बनने वाला एंगल या सेमी सर्कल पर बनने वाला एंगल 90 डिग्री का होता है या राइट एंगल होता है। यही प्रॉपर्टी हमें यहाँ पे इस्तेमाल करनी है। देखिए आप देखेंगे अगर ये डायमीटर है तो ये वाला जो एंगल है, ये वाला एंगल दिख रहा होगा आपको, ये ये वाला जो एंगल ये 90 का होगा। ठीक है, आप देखें कि ये अगर ये वाला हिस्से पे आप गौर करें तो ये पूरा डायमीटर ने इसको सेमी सर्कल ही तो बना दिया। देखिए ये आधा सर्कल ये हो गया, आधा सर्कल ये हो गया, तो ये आधे सर्कल पर ही तो बन रहा है एंगल, डायमीटर के द्वारा ही बन रहा है, तो ये 90 होगा। और यही जो केस है वो इस सर्कल के साथ भी देखिए, ये भी डायमीटर है और इसने भी सरकमफेरेंस पर बनाया है एंगल, तो ये भी 90 होगा। ठीक है, तो इन दोनों इन्हीं प्रॉपर्टीज़ का यहाँ दोनों जगह पे इस्तेमाल करेंगे कि ये भी 90 हो गया और ये भी 90 हो गया, और दोनों को ऐड करेंगे तो 90 प्लस 90 कितना हो जाता है, 180। और अभी हमने प्रीवियस क्वेश्चन में किया था कि 180 तो सीधी लाइन पर बनने वाले एंगल होते हैं। अब वो कितने भी हों, जैसे आप सबको ऐड करके देख रहे हैं कि वो 180 आ रहा है, तो हम कहेंगे कि वो एक सीधी लाइन पर ही बन रहे होंगे, तभी 180 आए। तो यहाँ पर ये 90 और 90 मिलकर 180, इसका मतलब ये लाइन सीधी हो जाएगी। और अगर ये लाइन सीधी है तो ये तीन पॉइंट जो इसी लाइन पर मौजूद हैं ये भी कोलिनियर हो जाएंगे। ओके, तो इसको डेरिवेट करते हैं हम लोग। तो देखिए हम इसके लिए ए, बी और सी, तो हम कहेंगे ट्रायंगल ए बी सी जो है वो बनाता है एंगल बी को 90। एंगल बी जो है, अब एंगल बी को अगर हम सही ढंग से एक्सप्लेन करें तो बी तो यहाँ पर भी आ रहा है, यहाँ पर भी आ रहा है, तो हम इसको ए बी सी, तो अब कहेंगे in triangle A B C angle A B C is equals to 90 degree. Angle A B C is equals to 90 degree. क्यों? Because ये क्या है, angle of a semi circle, ये सेमी सर्कल का एंगल है, ठीक है। सिमिलरली एंगल ए बी और D in triangle A B D, triangle A B C is equals to हो जाएगा अगेन 90 डिग्री। रीजन सेम है, angle of a semi circle. अब हम इन दोनों को ऐड कर दें, अगर angle A B C plus angle A B D is equals to कितना आ रहा है, 90 plus 90 is equals to 180। तो 180 है तो हम कहेंगे angle formed in a straight line sum of, या ये कहें sum of, sum of angles formed in a straight line are equals to 180। यानी कि ये जो दोनों ने सम 180 दिया है उसने, उनकी वजह से ये प्रूफ हो गया कि ये स्ट्रेट लाइन है। तो हम कहेंगे C D is a straight line, C D is a straight line या C D is a line, uh, and points located on a straight line are always collinear.
So that यह है सी बी और D, so that C B D are collinear points. यही हमें प्रूव करना था। In figure 16.32 A B is a chord of a circle with centre O. A B एक कॉर्ड है उस सर्कल पर जिसका सेंटर ओ है। If angle A C B, A C B 40 degree है, यहाँ पर ये दिख रहा है आपको, फाइंड एंगल ओ ए बी, यानी ये वाला एंगल हमें फॉर्म कर, ये बताना है, फाइंड करना है। तो इसके लिए एक प्रॉपर्टी होती है कि ये, ये दिख रहा है आपको, ये एक आर्क है, इसने एक एंगल तो ओ पर बनाया है, सेंटर पर बनाया है, और इसी ने एक एंगल सर्कल के दूसरे हिस्से पर बनाया, और ऐसा करने पर इन दोनों के बीच में एक प्रॉपर्टी काम करती है, वो ये है कि ऐसी कंडीशन में जब एक सेंटर पर बना हो और एक सरकमफ्रेंस पर बना हो तो ये एक दूसरे का आधा या बोलें एक दूसरे का दोगुना हो जाते हैं। मतलब अगर ये 40 है तो ये 80 हो जाएगा, ये कहेंगे कि ये 80 होगा इसीलिए ये 40 हुआ होगा। लेकिन कंडीशन क्या है कि उस आर्क ने ही वो दोनों एंगल बनाने हैं और एक सेंटर पर होना चाहिए और दूसरा कहीं पर भी हो, यहाँ हो, यहाँ हो, यहाँ पर हो, कहीं पर भी हो, ठीक है। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं इसका एक और तरीके से कि जैसे मान लीजिए बात कर रहे हैं कि अगर ये सेंटर है और ये वाला आर्क जो है इसने सेंटर पर एंगल बनाया है ये वाला, ठीक है, और इसी आर्क ने इन्हीं कोनों से एक एंगल यहाँ बना दिया, ये, ये वाला, ये, तो ये एंगल और इस एंगल के बीच में आधे या दो गुने का जो है रिलेशन होगा। जैसे कि अगर ये 40 होगा तो ये 80 होगा, ओके। या ये कहें इसने अगर यहाँ पर 80 बनाया है और यहाँ आपसे पूछ लिया कि ये कितना है तो ये फिर 40 होगा, ठीक है। अगर ये 60 होगा तो ये फिर 30 होगा, ठीक है। तो इधर से इधर दो गुना होता है, यानी सेंटर वाला रिमेनिंग सर्कल का दो गुना होता है, या ये कहीं रिमेनिंग सर्कल वाला सेंटर का आधा होता है, ठीक है। अब देखिए अगर ये 40 है तो ये 80 होगा, तो सिंपल है, ठीक है। बस इसके लिए एक स्टेटमेंट हमें लिखनी पड़ेगी। हम कहेंगे कि जो एंगल है ए ओ बी वो होगा 80 डिग्री। कैसे कि cos angle formed by an arc at the center is 2 times the angle subtended by the same arc on the remaining part of the circle.
part of the circle. अब ये एंगल हमें पता चल गया 80 है, ठीक है। हमें तो ये वाला एंगल बताना था, तो आप देखिए अगर ये सेंटर है और ये सरकमफेरेंस पर आ रही है लाइन तो ओ ए रेडियस हो जाएगा और इसी तरह से ओ बी भी रेडियस हो जाएगा। और आपको पता है दोनों रेडियस इक्वल होते हैं एक सर्कल के लिए, ये इसके बराबर हो जाएगा। तो आप ट्राइंगल देखें तो ये तो एक आइसोसेलीस ट्राइंगल बन रहा है, दो साइड इक्वल हैं तो दो एंगल भी इक्वल होंगे। हमें ये पता चल गया कि 80 है, तो एक ट्राइंगल में एंगल सम होता कितना है 180, 180 में से 80 तो फिक्स है कि वो इधर वाला हो गया, तो बचा कितना होगा 100। अब 100 दो बराबर हिस्सों में बंटना है तो ये कितना होगा 50 और ये होगा 50, ठीक है। तो ये वाला एंगल आ जाएगा हमारा 50। तो इसको डेरिवेट करेंगे हम लोग, हम कहेंगे in triangle O A B, O A B में O A and O B, O A is equals to O B is equals to radius है ये। अब अगर ये रेडियस है तो this forms triangle isosceles and also made two angles equal, two equal angles, यानी कि ये दोनों एंगल इक्वल हो जाएंगे। तो हम कहेंगे angle O A, O A B is equals to O B A, O A B is equals to angle O B A. और आप चाहे तो इसकी जगह पे सिंपल वजह लिख सकते हैं आइसोसेलीस, आइसोसेलीस ट्रायंगल। क्यों? क्योंकि ये दोनों रेडियस हैं तो दोनों इक्वल हैं तो आइसोसेलीस है। तो हमें पता है एक एंगल जो एंगल सम होता है ट्रायंगल का वो होता है 180, तो एंगल ये हो गया A O B, A O B plus angle दूसरा ये वाला O A B, O A B और तीसरा वाला एंगल ओ बी ए, इन तीनों को अगर हमें ऐड करें तो 180 हमें मिलना चाहिए। अब हमें ए ओ बी का तो पता है वो 80 है, ए ओ बी कितना है 80, और ओ ए बी और O B A, O A B और ओ बी ए ये दोनों तो एक जैसे हैं, तो इनकी जगह पे दोनों एक ही लिखिए, केवल ओ ए बी लिख रहे हैं, हमें ओ ए बी चाहिए तो ओ ए बी में ही उसे कन्वर्ट करें, यानी चाहे तो मैं इसको भी ओ ए बी लिख सकता हूँ और चाहे तो इसको भी ओ बी ए लिख सकता हूँ, लेकिन मुझे चाहिए ये वाला एंगल क्योंकि क्वेश्चन ने ये वाला पूछा है, तो मैं इसको भी इसमें बदलूंगा ओ ए बी। क्यों? क्योंकि हमें पता है ओ बी ए जो है तो ओ ए बी के बराबर है, यानी इसकी जगह पे मैं ये रख सकता हूँ 180, 80 को उधर ले जाइए। अभी कितना हो गया O A B, O A B कितने हो गए twice of angle O A B is equals to 180 minus 80 कितना हो जाएगा 100।
तो इस टू को हम इधर ले जा लेते हैं, टू से फिफ्टी टाइम्स, तो angle O A B is equals to आ जाएगा कितना, फिफ्टी डिग्री। यही हमें पता करना है। ओके, करते हैं अब इसका fifth question. In figure 16.33 O is the centre of circle, O centre है, पी क्यू आर 115 है, ये वाला एंगल 115 है, आपको पी ओ आर ये वाला एंगल बताना है। अब उन्होंने केवल सिंबल बनाया तो हम ये मान के चल रहे हैं कि वो इसी की बात कर रहे हैं, ये भी हो सकता था पी ओ आर, तो उसके लिए वो रिफ्लेक्स एंगल लिखता, लेकिन वो भी नहीं लिखा है, तो सिंबल के हिसाब से चलेंगे कि पी ओ आर ये वाला एंगल होगा, तो हमें ये फाइंड करना है। तो अब देखिए यहाँ पर पिछले क्वेश्चन की तरह क्लियर नहीं है कि सेंटर पर एंगल तो बन रहा है, तो हम ये कह सकते हैं कि ये वाली आर्क सेंटर पर एंगल बना रही है, लेकिन इसका रिमेनिंग पार्ट जो सर्कल पर बनना चाहिए वो इधर की साइड वो नहीं मिल रहा है, बल्कि वो इधर की तरफ मिल रहा है। ठीक है, ये इधर की तरफ बन रहा है। तो इसके लिए एक प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे और एक थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन करेंगे। हम क्या करते हैं, इस वाली जो पॉइंट है ये दो पी आर, ये इस वाली आर्क से बना होगा एंगल यहाँ पर, तो ये जो पॉइंट है इनसे रिमेनिंग सर्कल पर कहीं पर भी ये दो लाइन ड्रॉ कर देते हैं। अब ये वाली लाइन और इन दोनों लाइन पर फोकस कीजिए आप, इसको छोड़ दीजिए फिलहाल, ये वाली लाइन पे देखिए <clears throat> ये कुछ ऐसा कि ये, ये वाली दो लाइंस और इन वाली लाइंस पर फोकस कीजिए। ये चार लाइंस का फिगर बन रहा है जो कि क्वाड्रिलेटरल कहलाता है, और ये चारों कोने सर्कल पर मौजूद हैं, इसलिए इसको Cyclic Quadrilateral कहते हैं। और ऐसा होने पर हमें पता है अपोजिट एंगल का सम 180 हो जाता है। ठीक है, तो इसका सम और इसका सम मिलाकर कितना आ जाएगा, 180। तो 115 तो हमारे पास आ चुका है, तो 180 में से कितना बच रहा है, तो 15 और 5 20 और 60 यानी कि पैंसठ, पैंसठ बच रहा है। तो यानी ये वाला एंगल पैंसठ होगा, 65 होगा, क्योंकि इन दोनों को मिलाकर 180 आना चाहिए, 180 होना चाहिए। 115 पहले ही चला गया, 65 ये बचा होगा। अब, अब आप देखिए, अब इन लाइंस को भूल जाइए आप, और देखिए यही प्रॉपर्टी पिछले क्वेश्चन की तरह आ गई कि इस आर्क ने सेंटर पर जो एंगल बनाया है वो रिमेनिंग पार्ट पर बनने वाले एंगल की प्रॉपर्टी यहाँ पे अब दिख भी रही है। तो हम बोलेंगे ये 65 है तो इसका ठीक दो गुना सेंटर वाला होगा, तो ये हो जाएगा 130, 65, 125 प्लस 5 10, 130। ओके, तो करते हैं इसको डेरिवेट। तो हम कहेंगे सबसे पहले यहाँ पर एक पॉइंट मान लेते हैं हम कोई पी क्यू आर एस मान लेते हैं यहाँ पर।
Join P to S and R to S, hence P Q R S is a cyclic quadrilateral. ये एक Cyclic Quadrilateral हो गया। तो angle P Q opposite angle of P Q R S, यानी कि Cyclic Quadrilateral P Q R S के वो अपोजिट एंगल है, ये आपने वजह भी बता दी। ओके, तो ये दोनों का सम 180 होना था, तो हमें पता चल जाएगा पी एस आर कितना हो जाएगा। पी क्यू आर तो हमें पता है वो 115 है, तो ये 115 और plus angle P S R is equals to आ जाएगा 180। तो पी एस आर को यहीं पे रहने दीजिए और 115 को उधर लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस इधर जाके, तो ये आ जाएगा 65, 65। तो पी एस आर हमारे पास 65 आ जाएगा, ये वाला पी एस आर ये 65 आ गया, ठीक है। अब ये 65 आ गया, अब इसकी मदद से हम P Q P O R निकालेंगे। हम कहेंगे angle P O R is equals to 2 times of angle P S R. क्यों? क्योंकि हम कहेंगे angle formed by same arc at the centre and on the remaining circle, remaining circle. तो angle P O R is equals to 2 times of 65 is equals to 130 degree, यही हमें बताना था। ओके, तो ये हो गया क्वेश्चन फिफ्थ भी Complete. अब करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ। क्वेश्चन क्या रहा है, in figure 16.34 O is the centre, angle A O B 80 है, P Q B, P Q B 70 है, आपको पी बी ओ यानी ये वाला एंगल आपको फाइंड करना है, ठीक है। अब जरा क्वेश्चन देखिए, ये आपको थोड़ा सा, अ, अलग सा दिख रहा होगा, लेकिन क्वेश्चन ये वैसा ही है जैसा हमने फोर्थ वाला क्वेश्चन किया था। बस उस क्वेश्चन को उन्होंने बिल्कुल एग्जैक्ट उसके ऊपर ही दूसरा एंगल यहाँ पे बनाया था, तो उस वजह से वो साफ-साफ नज़र आ रहा था। इस बार इन्होंने क्या किया है कि इस एंगल को थोड़ा सा और साइड ले गए, और साइड ले गए, और, और ज़्यादा साइड ले गए, लेकिन है ये यही वाला एंगल जो इधर आ गया। तो प्रॉपर्टी वही थी कि सेम आर्क जो एंगल सेंटर पर बना रही है और वही आर्क रिमेनिंग सर्कल पर जो एंगल बना रही है उन दोनों के बीच में रिलेशन टू टाइम्स या हाफ का होता है, या हाफ टाइम्स का या टू टाइम्स का रिलेशन होता है। यानी सेंटर वाला टू टाइम्स होता है और या बोल सकते हैं कि रिमेनिंग वाला हाफ होता है। तो अगर ये एटी है तो ये कितना हो जाएगा, फोर्टी। ठीक है, पहले तो हमें ये स्टेप करना पड़ेगा। ये फोर्टी आ गया। अब जरा ध्यान से देखिए इस ट्राइंगल को, ये एक ट्राइंगल ही तो है, और इस ट्राइंगल में हमें दो एंगल पता चल गए, ये सेवेंटी हो गया, ये फोर्टी हो गया, तो बचा हुआ कितना होगा, सात और चार ग्यारह, यानी कि एक सौ दस आ गया, एक सौ अस्सी टोटल होता है एंगल, तो सेवेंटी आ गया। तो ये वाला एंगल कितना होना चाहिए, कितना होगा, सेवेंटी होगा। समझ गए आप, सेवन प्लस फोर होता है इलेवन, यानी कि वन हंड्रेड टेन हो गया, वन हंड्रेड टेन और टोटल सम कितना होता है ट्राइंगल का, वन एटी, तो एक सौ दस आ गया, एक सौ अस्सी चाहिए था, सत्तर और बचे होंगे, तो ये सेवेंटी हो जाएगा। ओके, तो इसको हम ऐसे करेंगे, सबसे पहले हम करेंगे बात in triangle P Q B की में, पी क्यू बी में हम कहेंगे angle A P B, A P B बोलिए या क्यू पी बी बोलिए, यहाँ से भी वही लाइन है, यहाँ से भी वही लाइन है, Q P B is equals to हो जाएगा फोर्टी डिग्री। कैसे, angle formed by same arc, by same arc, और जो हमने पिछले वाले में जो वजह लिखी थी वही आई है। ठीक है, अब ये फोर्टी आ गया। In triangle P Q B, इसी में हम थे, हमें पता है कि angle P Q B plus ये वाला एंगल प्लस ये वाला angle, angle Q B P और प्लस ये वाला angle, angle Q P B, ये तीनों एंगल मिलकर कितने आने चाहिए, वन एटी आने चाहिए। पी क्यू बी हमें पता है सेवेंटी डिग्री है, क्यू बी पी हमें निकालना है और क्यू पी बी हमें पता है forty is equals to one eighty. इन दोनों को ऐड कीजिए, क्यू बी पी प्लस एक सौ दस और एक सौ अस्सी, इसको इधर लेके जाइए, Q B P is equals to one eighty minus one one ten is equals to हो जाएगा सेवेंटी डिग्री, यही हमें बताना था। ओके, तो ये हो गया क्वेश्चन सिक्स भी Complete और इसी के साथ ये एक्सरसाइज भी होती है हमारी फिनिश। तो आज के वीडियो में इतना ही करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में करेंगे इसके आगे के क्वेश्चंस। Thank you.